नमस्कार अदाब सचीकल दोस्तों स्वागत आप सुबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Music Tutorials दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर मैं शुक्रियाता करना चाहूंगा उन सबी तबाम दोस्तों का जिन्नोंने मारे चैनल को लाइक किया और अच्छे-चे कमेंट्स किये कोविड के चलते हैं दोस्तों Online Music घर बैठे आप सीख सकते हैं कैसे सीख सकते हैं इसके बारे में बात करेंगे कि सारा का सारा आज का जो स्टडी है सारा का सारा Online आ चुका है जितने ओफ-लाइन कोर्सिस से सारे Online हो चुके हैं तो क्यों ना हम म्यूजिक को भी ऑनलाइन सीखे घर पे बैठे तो आई इसके बारे में बात करने से पहले मैं आपको हमारी एक साइट है म्यूजिक टूटोरियल्स की माई म्यूजिक पीडिया उस पे दिखाना चाहता हूं कि हमारी जितनी वीडियोस है वहां पे आप देख स हमारी सारी वीडियोस और गूगल फॉर्म के लिंक मिल जाएंगे मैं यहां पे क्लिक करता हूं हॉम पेज के उपर आप हॉम पेज देख सकते हैं जहां पे आपको म्यूजिक टूटोरियल का एक लिंक मिलेगा तो म्यूजिक टूटोरियल में जाके आपको सारी की सारी हमार एप form के लिंक चाहिए Google forms के लिंक तो यहां पर लिखा है Google form link तो इस link के उपर जाके आपको क्लिक करना है ह। तो हमारे सारे के सारे link जो है Google form के सीद है आपको मिल जाएंगे और यह गूगल form के link अगर एक class में brother या sister है तो वो अगे चलते हैं म्यूजिक की एपस के बारे में बात करते हैं, आनलाइन म्यूजिक की जो मैंने बात किया है, वो है कि घर बेठे आप कुछ एक एक एपस हैं, गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल, जिनको आप यूज करके म्यूजिक की अपनी जो नॉलज है एन्हांस कर सकत हैं, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, यह एपस दो तरह की है, एक बेसिक लेवल की और एक अडवांस लेवल की, सबसे पहले बेसिक लेवल की यह चार एपस हैं, जिसमें सबसे पहले पियानो किड्स हैं, तो पियानो किड्स को खोल के देखते हैं, प्ले स्टोर से मिल जाएगे मैं आपको लिंक भी डिस्क्रीप्शन में दे दूंगा इसका तो जर्ब प्यानो जो है वीडियो खोलेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा उसमें आप इंस्टुमेंट के उपर जाके देखिए यह है इसका इंटरफेस जब आप इंस्टुमेंट के उपर क्लिक करेंगे तो यह है सारे CD, EFG, ABC जो हमारे Western Notes हैं मैं इनको क्लिक करके बता देता हूँ तो दोस्तों यह है एप बहुत अच्छी एप है चोटे बच्चों के लिए बहुत अच्छी है इसमें आप अपना music create भी कर सकते हैं यहां पर और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे features उपर दिये हुए हैं आप उनको भी use कर सकते हैं जैसे xylophone तो यह उपर जितने features हैं आप इनको भी use कर सकते हैं बिल्कुल फ्री है तो आप इसको जरूर एक बार चला के देखें आगे चलते हैं दोस्तो अगली app है perfect piano और piano यह दोनों apps एक जैसे हैं इनमें से आप कोई भी use कर सकते हैं मैं एक आपको खोल के दिखा देता हूं perfect piano तो perfect piano खोलते ही आपको इस तरह का interface मिलेगा इसमें कुछ paid version भी है आप keyboard पे जाएं तो keyboard पे आपको इस तरह का interface मिलेगा मैं इसको mobile को थोड़ा सा घुमा देता हूं तो यह दोस्तों उसका interface है तो यह जो उपर है यह octave है आप देख सकते हैं इसको उपर करेंगे तो आवाज इनकी और थोड़ी sharp हो जाएगी जैसे और इस तरफ लेक आएंगे तो log tape आजाएगा जो हमने पहले बात की थी लोग tape में ऐसी आवाज आएगी तो यह app दोस्तों आप यूज कर सकते हैं इसके ओपर recording का option भी है तो आप इसे जरूर एक बार चला के देखें दोस्तों next app है हमारे पास harmonium की यह बहुत अच्छी app है इसका interface कुछ इस तरह से है मैं थोड़ा सा इसको आपको बजा के दिखा देता हूं यहाँ पे आपको keys मि जाके लोक टे में चलते हैं कि यह देखिए तो इस तरह से दोस्तों आप practice कर सकते हैं कुछ भी बजा सकते हैं आप यहाँ ऊपर octave चेंज कर सकते हैं सरगम्स की practice करेंगे तो दोस्तों यह बहुत अच्छी app है आप इसको जरूर जरूर एक बार यूज करें दोस्तों यह थी हमारी music की apps मैं उमीद करता हूं आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी और अगली वीडियो में अडवांस लेवल की तीन apps और बताऊंगा जिन से आपको गाने में और भी benefit मिलेगा तो दोस्तों जाते जाते हमारे चैनल को subscribe जरूर करें ताकि आने वाली हमारी सारी वीडियो आप तक पहुंच पाए शुक्रिया